संस्कृति नमस्कार साथियों, फिर आ गया रविवार और एक बार पुनः उसी प्रेम एवं विश्वास के साथ मैं हाजिर हूँ आपकी सेवा में संस्कृति समाचार दर्पण का संतानवेवा अंक लेकर। हर बार की तरह इस बार भी आज हमने कुछ महत्वपूर्ण सूचनाओं का संचयन करने का प्रयास किया। हम आशान्वित हैं कि हमारे इस सूचना स्रोत के लिए आप सभी अपना प्रेम इसी तरह बनाए रखेंगे। इस अंक में भी आप कुछ छात्र संवाददाताओं को सुन सकेंगे और उनकी प्रतिभा को सराह सकेंगे। विलंब ना करते हुए आइए हम आपको लिए चलते हैं आज की सूचनाओं की ओर।
सभी विद्यार्थियों एवं अभिभावकों को सूचित किया जाता है कि वे विद्यार्थी जिन्हें सत्र 2022-23 की कक्षा ग्यारहवीं के किसी भी विषय संकाय में प्रवेश प्रारंभ हो चुके हैं। इच्छुक विद्यार्थी विद्यालय के कार्यालयीन समय में आकर किड्स विंग शाखा पर संपर्क करें और अपनी रुचि अनुसार संकाय में अपना स्थान सुरक्षित कर सकते हैं।
सभी विद्यार्थियों और अभिभावकों को सूचित किया जाता है कि विद्यालय में सत्र 2022-23 के लिए कक्षा नर्सरी से बारहवीं तक समस्त कक्षाओं में प्रवेश हेतु अब कुछ ही स्थान उपलब्ध हैं। विद्यार्थी एवं अभिभावक विद्यालय की किड्स विंग अथवा स्कॉलर्स विंग शाखा पर संपर्क कर सकते हैं और समय रहते अपने लिए स्थान सुरक्षित कर सकते हैं। साथ ही साथ हम नव प्रवेशित विद्यार्थियों को आगाह करना चाहते हैं कि सीबीएसई द्वारा प्रारंभ नवीन सत्र की कक्षाओं का अध्ययन अध्यापन कार्य ग्रीष्म अवकाश प्रारंभ होने के पूर्व एक से डेढ़ महीने के लिए होता है, जिसमें विद्यार्थियों का लगभग 25 से 30 प्रतिशत अध्ययन अध्यापन कार्य संपन्न हो जाता है। इसी के साथ साथ उनका प्रथम पीरियोडिक असेसमेंट भी ले लिया जाता है, जिसके अंक उनकी मुख्य परीक्षा में शामिल होते हैं। अतः किसी भी प्रकार की लापरवाही उनके वार्षिक परीक्षा परिणाम पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकती है। अतः विद्यार्थी नवीन सत्र में प्रतिदिन विद्यालय आए।
जैसा कि पूर्व विदित है कि इन दिनों विद्यालय में विद्यार्थियों हेतु ग्रीष्मकालीन शिविर का आयोजन किया जा रहा है। ऐसा विद्यार्थियों का सीखना सिखाने का जोश और उत्साह देखते ही बनता है। सभी विद्यार्थी अपनी अपनी रुचि अनुसार अपने अपने विषय की तैयारी में जुटे हुए हैं। ज्ञातव्य हो कि विद्यार्थियों के बहुमुखी विकास हेतु तथा कोरोना काल के दौरान विद्यार्थियों की एकेडमिक क्षति के सुधार हेतु विद्यालय में इन दिनों प्रातःकालीन ग्रीष्मकालीन एकेडमिक शिविर का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें विद्यार्थी अपने शिक्षकों के साथ मिलकर अपने विषय संबंधी कठिनाइयों को दूर करने में लगे हुए हैं, ताकि वह वर्ष भर उन कठिनाइयों के कारण होने वाली परेशानियों से बच सकें। साथ ही साथ विद्यार्थी अनेक रोचक और ज्ञानवर्धक गतिविधियों में भी भाग ले सकें।
विश्व पर्यावरण दिवस हर साल 5 जून को होता है। यह पर्यावरण के लिए विश्वव्यापी जागरूकता और कार्रवाई को बढ़ावा देने के लिए संयुक्त राष्ट्र का प्रमुख दिवस है। इन वर्षों में यह पर्यावरणीय सार्वजनिक पहुँच के लिए सबसे बड़ा वैश्विक मंच बन गया है और दुनिया भर में लाखों लोगों द्वारा मनाया जाता है। इस वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस 2022 की थीम केवल एक पृथ्वी प्रकृति के साथ सद्भाव में रहने पर केंद्रित है। इस अवसर पर हमारे विद्यालय में भी कार्यक्रमों का आयोजन ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों माध्यम से किया जाएगा।
विद्यार्थियों एवं पालकगणों को सूचित किया जाता है कि ग्रीष्मकालीन अवकाश के दौरान विद्यालय की किड्स विंग शाखा स्थित कार्यालय से आप अपने बच्चों के प्रमोशन कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ आपकी सभी प्रकार की असुविधाओं, कठिनाइयों के निवारण हेतु आपकी सेवा में तत्पर हैं। किसी भी प्रकार की जानकारी अथवा सहायता हेतु आप विद्यालय के कार्यालयीन समय में विद्यालय के पंजाबी कॉलोनी स्थित शाखा पर संपर्क कर सकते हैं, जिसका समय प्रातः काल आठ बजे से लेकर के दोपहर एक बजे तक है।
सभी विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि विद्यार्थियों को जो ग्रीष्मकालीन परियोजना कार्य दिए गए थे, वे वह विधिवत तरीके से एवं समय पर पूर्ण कर लें एवं विद्यालय में अपने विषय शिक्षक के पास जमा कराना उनका अति अनिवार्य है। ज्ञातव्य हो कि इन परियोजना कार्य से प्राप्त अंक आपकी मुख्य परीक्षा परिणाम में भी जोड़े जाएँगे। अतः विद्यार्थियों को आगाह किया जाता है कि वह सभी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए अपना ग्रीष्मकालीन परियोजना कार्य संपन्न करें।
जैसा कि हम जानते हैं कि इन दिनों सीबीएसई बोर्ड द्वारा कक्षा दसवीं एवं बारहवीं बोर्ड की परीक्षाएँ संचालित हो रही हैं। इसमें कक्षा दसवीं की परीक्षाएँ आगामी सप्ताह की 24 तारीख को संपन्न होने जा रही हैं, जबकि कक्षा बारहवीं की परीक्षाएँ अभी जारी रहेंगी। सभी विद्यार्थियों को उनकी परीक्षा हेतु शुभकामनाएँ देते हुए उन्हें अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखने की हिदायत दी जाती है।
आज उच्च इंटरनेट पहुँच के कारण साइबर सुरक्षा दुनिया की सबसे बड़ी ज़रूरतों में से एक है, क्योंकि साइबर सुरक्षा के खतरे देश की सुरक्षा के लिए ही नहीं, बल्कि विद्यार्थियों के लिए भी बहुत खतरनाक है। न केवल सरकार, बल्कि नागरिकों को भी अपने सिस्टम और नेटवर्क सुरक्षा सेटिंग को हमेशा अपडेट करने और उचित एंटीवायरस का उपयोग करने के लिए लोगों में जागरूकता फैलानी चाहिए। अतः सभी अभिभावकों से निवेदन है कि वे अपने बच्चों के मोबाइल फ़ोन की गतिविधियों पर पैनी नज़र रखें और समय समय पर उन्हें सावधान भी करते रहें, ताकि वे किसी अपराध का शिकार न हो पाए।
आज के लिए बस इतना ही। हम आशान्वित हैं कि आपको हमारा आज का अंक बेहद पसंद आया होगा। हम पुनः हाजिर होंगे कुछ नवीन खबरों के साथ। तब तक के लिए लेते हैं एक साप्ताहिक विराम। हम हमारे आज के सभी छात्र संवाददाताओं का आभार व्यक्त करते हैं एवं उनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। विदा लेने से पूर्व उन्हीं पवित्र पंक्तियों को दोहराते हैं, सुखी बसे संसार सब, दुखिया रहे न कोय, यह अभिलाषा हम सबकी भगवान पूरी होए। सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।